तो हेलो गाईस आप सभी लोग का हमारे यूटुब चैनल टेकनिकल आमितो आईटी में बहुत बहुत मोश्ट वलकम है फ्रेंस आज की इस वीडियो मैं आप सभी को बताने जा रहा हूँ यदि आपका भी खाताब SBI बैंक में है तो आप भी योनो के थुरू से आप लोग अपना कैसे चेक बुक ओलाइन आडर कर सकते हैं यदि आप बैंक में जाते हैं तो वहाँ पर 3-4 घंटे लाइन लगाना पड़ता है फॉर्म फिल करना पड़ता है तब होता है कि नहीं होता है वहाँ बैंक वाले जल्दी करते नहीं तो मैं आज आपको एक तरिका बताऊंगा कि आप लोग घर बैठे योनो के थुरू से हम लोग चेक बुक या एटियम कैसे अपलाई कर सकते हैं ठीक है इससे आप लोग चलिए वीडियो को हम सुरू करते हैं अपना चेक बुक और लाइन के लिए और कैसे कर सकते हैं ताकि आपके घर दस से पंता दिन के अंदर पहुंच जाए तो घर बैठे आपको लोग कैसे कर सकते हैं और आपको बैंक भी जाना नहीं पड़ेगा तो चलिए पूरा प्रोस नहीं बनाए हैं तो प्ले इस्टोर से आप लोग आइस अपना यहाँ पर यह नो अप्लिकेशन को इंस्टॉल कर लिना है ठीक है तो यह नो एस बिया जैसे सर्च करेंगे यह नेट बैंक होती है इसके तुरू ही आप लोग अपना चेक बुक और लाइन और कर सकते हैं ठी म-pin को यहाँ डाल देजिये चलिस अल्षक को डाल देते हैं तो यहाँ आप फ्रेंड से डाल दिये हैं और लोडिंग ले रहा है अड्ट इसके बाद आप लोग के सामने कुछ ऐसा इंटरफैस्स देखना मिलेगा तो आपको सबसे नीचे कोप अपसन यहाँ पर देखने क का चीक है चख का तो check request वाले option पर क्लिक करेंगे जैसे click करेंगे तो यहाँ पर धेरश सारी option आपको मिलेंगे तो उसके बाद सबसे पहले आपको ऊपर अपना account सेलेट करना पड़ेगा प्लीज सेलेक्ट इसके बाद यहां पर मेरा account आ गया इसके उपर सेलेट करेंगे अब यहां पर number of leave required मतलब जो आपका checkbook रहेगा उसने कितने pages रहेंगे तो यहां पर दस पेज़ेगे तो यहां पर दस पेज़ेगे तो आपको एक भी रुपए नहीं देना पड़ेगा लेकिन अगर आप 25 से ज़्यादा मंगाते हैं तो आपको 40 रुपए यहां देना पड़ेगा ठीक है प्लस GST के साथ है जिसका यहां पर current account है उसको यहां पर तीन रुपए प्लस GST के साथ देना पड़ेगा यदि यह 30 चेक्बुक लिप्स खड़िता है यहां साब लोग पढ़ सकते हैं चले हम आपको आगे बढ़ते है यहां पर दोनों पर टिक कर देना है और नीचे आपको एक option लेगा next का तो next वाले option पर क्लिक करना है अब आपको address लेट करना है जहां पर आप इसे लेना चाहते हैं तो इसको पर क्लिक करेंगे तो आपको तीन आपशन आएंगे पहला registered address जो आपको bank में आपके खाते में link address address उसे address पर आएगा आपका यह चेक्ट बुक और यहां पर या लास्ट dispatch address उसके भी कर सकते हैं नहीं तो आप लोग यहां पर अपना एक नया address लेट कर सकते हैं बना सकते हैं यहां पर रहत रह रहे हैं या तो मैं registered address पर ही मंगाऊंगे इसको पर क्लिक करूँगा अब जिसे रेिच्टर डिडेस्वश करूँगा यह देख लिए मेरा सारा डिटेल्र आ गया पिनधर गरहा आ गया कनफम करेंगे तो यहाँ आप दिया हैं तो फिर से वहीं वाले option पाईएगा और चेक वाले option क्लिक करके यहां पर आप लोग उसका status देख सकते हैं ठीक है तो आपको बहुत ही असन तरीके समयने बताया कि घर बैठे आप लोग अपने चेक बुक को कैसे योनों के फुरू ऑडर कर सकते हैं आपका चेक बुक आसाई से घर में आ जाएगा लेखिन अधी आप बैंक जाते हैं तो बैंक में आपको पांच-छे घंटे लाइन लगाना पड़ता है तब जका आपका चेक बुक ऑडर होता है तो यह बहुत आसान तरी क्या था आप लोग घर बैठे योनों से ही चक्पूक और लाइन अटर कर सकते हैं तो वीडियो कैसे लगी आप लोग कुमेंट कीजेगा मिलते हैं आपको फिर से नेक्स वीडियो के साथ में